क्या हुआ पानी परी, हमें यहाँ क्यों बुलाया?
ज्वालापरी, तुमने जो विवान को अग्नि शक्ति दी है उसका वो गलत इस्तेमाल कर रहा है।
अग्नि शक्ति? पर मैंने तो कोई अग्नि शक्ति नहीं दी है इसे। हाँ।
क्या तुमने विवान को कोई अग्नि शक्ति नहीं दी? तो फिर इसने चिंटू और चिंटी के कपड़े और बैग कैसे जला दिए?
क्या? विवान, क्या चक्कर है?
वो बात यह है दरअसल मस्ती परी कि मैंने बुद्धिपाश जादू का गलत इस्तेमाल कर दिया, उसी की सजा मिल रही है मुझे। मेरे दोनों के दोनों हाथ आग की भट्टी बन चुके हैं।
हाँ। इधर आओ, तुम्हारा शरीर तो आग की तरह गर्म हो चुका है।
हाँ, मुझे भी अंदर से ऐसे ही लग रहा है जैसे मैं तवे पे फ्राई हो रहा हूँ। प्लीज मुझे जल्द से जल्द पार्टनर के पास ले चलो ताकि मैं उनको सॉरी बोल के ये सजा खत्म करवा सकूं। प्लीज। क्या हुआ? सॉरी बोलने से काम नहीं चलेगा तो मैं कान पकड़ कर उठक बैठक भी कर लूंगा, और अगर पार्टनर ने फिर भी माफ नहीं किया तो मैं मुर्गा भी बन जाऊंगा और बांध भी दे दूंगा कुकड़ू को ऐसे। प्लीज।
विवान के माथे पर ये अजीब सा सूरज जैसा निशान कहां से आया?
पता नहीं मस्ती परी, लेकिन मुझे भी कुछ गड़बड़ लगती है।
मुझे फौरन जाकर बालवीर और शौर्य को इस निशान के बारे में बताना होगा।
विवान के माथे पर सूर्य का निशान?
हाँ, और विवान का शरीर भी एकदम तेजी से गर्म होते जा रहा है। उसे लगता है कि उसने बुद्धिपाश जादू का गलत इस्तेमाल कर दिया, लेकिन मुझे लग रहा है कि बात कुछ और ही है।
शौर्य, कहीं ये timnasa की चाल तो नहीं?
नहीं बालवीर, timnasa जो परम अस्त्र बना रही है उसकी शक्ति सूरज से नहीं आ रही।
तो फिर कौन कर रहा है ये सब? और विवान के माथे पर सूर्य का निशान क्यों है?
मैं पता लगाने की कोशिश करता हूं बालवीर, तब तक तुम पृथ्वी पर जाकर देखो, वहां बुरी शक्तियों की कोई हलचल तो नहीं हो रही है।
ठीक है शौर्य।
देख रहे हैं आप लोग, ये देखिए और ये देखिए, ये क्या है आप लोग जानते हैं?
ये ये तो जले हुए बैग्स हैं।
ये कोई ऐसे वैसे बैग नहीं थे, इटली से मंगाए हुए हंड्रेड डॉलर के बैग थे।
सौ डॉलर? लेकिन इटली में तो यूरो चलते हैं ना।
हाँ।
बात को घुमाइए नहीं, असल समस्या पर ध्यान दीजिए। विवान स्कूल में माचिस लेकर के आता है, आज बैग जलाए हैं, कल को कुछ और जलाएगा तो?
क्या विवान, सच बताओ, तुम स्कूल में माचिस लेकर आए थे?
नहीं नहीं मैम, मैं माचिस लेकर नहीं आया था। आप चाहे तो मैथ्स टीचर से पूछ लीजिए ना।
टी, टीचर से क्या पूछवा रहे हो? ये लो विद्या पर हाथ रख के कसम खाओ कि तुम स्कूल में माचिस लेकर के नहीं आए थे।
माचिस तो नहीं लाया था, लेकिन बुक पर हाथ रखा तो आग लग जाएगी।
क्या सोच रहे हो? रखो हाथ, खाओ कसम।
नहीं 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 प्लीज।
देख लिया आप लोगों ने, इसी ने बैग जलाया है, मेरे बच्चों का इटली वाला बैग। मैं चाहता हूं कि इसे आज के आज ही स्कूल से सस्पेंड किया जाए।
नहीं नहीं मिश्रा अंकल प्लीज मुझे सस्पेंड मत करवाइए प्लीज।
एक मिनट एक मिनट एक मिनट, देखिए मिश्रा जी चिंता मत कीजिए, आपके बच्चों के लिए इंपोर्टेड नए बैग्स और स्कूल के नए कपड़े ये लीजिए। तो अब नुकसान की भरपाई हो गई, अब विवान को आप सस्पेंड मत कराइए।
हाँ हाँ मिश्रा जी, विवान आप ही के तो पड़ोस का लड़का है ना, उसे माफ कर दीजिए प्लीज।
प्लीज।
देव, ये तो हुई इसकी भरपाई, मगर जो विवान ने गलती की है उसकी सजा तो इसे मिलनी ही चाहिए।
हाँ हाँ मिलेगी, जरूर मिलेगी। स्कूल के बीस चक्कर दौड़ कर लगाने पड़ेंगे।
ठीक है, पूरे बीस चक्कर लगवाइएगा इससे।
बस पार्टनर, अब और नहीं होगा।
विवान एक्टिंग मत करो, सिर्फ एक ही राउंड तो भगवाया तुमसे, और वो भी सिर्फ लोगों को दिखाने के लिए।
अरे एक्टिंग नहीं कर रहा हूँ, और अब तो लोग भी चले गए हैं ना, प्लीज माफ कर दो मुझे। पहले तो सिर्फ हाथ चल रहे थे, अब तो पूरी की पूरी बॉडी चल रही है मेरी। हाँ।
Thank you पानी परी। पार्टनर, अब तो बुद्धिपाश जादू का गलत इस्तेमाल करने की सजा पूरी तरह से माफ कर दो ना प्लीज। हाँ।
विवान, क्या तुम पिछले दो तीन दिनों में किसी से मिले थे या फिर किसी ने तुम्हें कुछ खिलाया हो पिलाया हो?
ये कोई साधारण जल नहीं है बच्चा, इसके असर से तुम पृथ्वी पे सूरज की तरह चमकोगे।
हाँ, अलख निरंजन। वो तीन साधु मिले थे मुझे, उनसे बस मैंने आशीर्वाद लिया था, वो एक कमंडल में हाथ डालकर।
कहीं वो तीन साधु काल लोक से तो नहीं आए थे?
हो सकता है पानी परी, लेकिन हमें विवान को पता नहीं चलने देना चाहिए, वरना वो परेशान हो जाएगा।
क्या हुआ पार्टनर? साधुओं के नाम सुन के आप लोग सन्नाटे में क्यों चले गए? क्या कर दिया है उन साधुओं ने मेरे साथ?
कुछ कुछ नहीं हुआ विवान, उन्होंने उन्होंने अगर तुम्हारे साथ कुछ भी किया होगा तो चिंता मत करो, मैं हूं ना।
तो ठीक कर दो ना मुझे प्लीज, गर्मी के मारे गला सूख रहा है मेरा। हाँ,
यहाँ पर नहीं विवान, हमें तुम्हारे घर पर जाना होगा। पानी परी, मैं विवान को लेकर घर जा रहा हूँ, तब तक आप यहाँ से विवान के हाफ डे की लीव लेकर घर पर आइए।
ठीक है।
राजा, अब क्या ढूंढ रहे हो इसमें? इस एक आंख वाली दूरबीन से ज्यादा ताक झांक मत कीजिए, वरना आंख खराब हो जाएगी आपकी और सब लोग आपको काना भैमार काना भैमार बोलने लगेंगे। <laughs> ऐसा मैं नहीं, लोग लोग बोलने लगेंगे। <laughs>
पृथ्वी पर सूरज की स्थिति देख रहा था मैं। विवान के शहर में दोपहर का समय खत्म हो चुका है। धीरे धीरे सूरज नीचे आएगा और जैसे ही सूर्यास्त होगा, विवान के साथ साथ ये पृथ्वी एक बड़े धमाके में फट जाएगी।
एक ऐसी ऐसी छोटी सी दूरबीन मुझे भी दीजिए ना भाई राजा, ताकि मैं बालवीर परियों को रोता हुआ देख सकूं जब आपकी धमाकेदार चाल कामयाब हो जाएगी।
पार्टनर बहुत गर्मी लग रही है यार, कुछ करो ना प्लीज।
परियों, हमें अपनी शक्तियों का इस्तेमाल एक साथ विवान पर करना होगा।
पार्टनर की पूरी पलटन ने एक साथ ताकत लगाई है, तो अब तक तो मेरा इलाज हो गया होगा। ट्राई करता हूँ। पार्टनर मेरा हाथ तो और भी गर्म हो गया।
परियो, ये कोई छोटी मोटी मुसीबत नहीं है। मुझे शौर्य से सलाह लेनी पड़ेगी।
हेलो पार्टनर, मुझे ट्रीटमेंट के बदले साइलेंट ट्रीटमेंट क्यों मिल रही है?
अब
कोई टेंशन वाली बात तो नहीं है ना?
फिक्र मत करो विवान, किसी भी इलाज का असर होने में थोड़ा समय तो लगता है, इंतजार करो।
टाइम लगेगा, लेकिन मम्मी ने तो पांच बजे तक घर पहुंचने को कहा है। अगर सूर्य ग्रहण से पहले वापस नहीं लौटूंगा तो मम्मी का गुस्सा झेलना पड़ेगा।
कोई बात नहीं विवान, तुम घर जा सकते हो, लेकिन घर जाकर किसी भी चीज को छूना मत।
ओके पार्टनर, पानी भरी, तब तक आप मेरे साथ चलिए ना। जब तक पार्टनर के जादू का असर नहीं हो जाता तब तक आप मेरे साथ चलकर मेरे हाथों पर ठंडा पानी छिड़कते रहना प्लीज। चलो।
परियो, मैं शौर्य से मिलकर पता लगा था कि आखिर विवान पर किसने कौन सा जादू किया है। तब तक आप विवान का ख्याल रखिए, मैं जल्दी ही आऊंगा।
विवान के शरीर की गर्मी सूरज के चढ़ने के साथ साथ बढ़ रही है। इसका मतलब किसी ने उसके शरीर में सूरज का अंश डाल दिया है।
लेकिन किसने?
यह काम timnasa का हो नहीं सकता, क्योंकि वो परम अस्त्र तैयार करने में व्यस्त है। लेकिन यह जरूर काललोक के किसी दूसरे प्राणी का किया हुआ काम है।
शौर्य, धरती लोक पर पानी परी विवान पर ठंडे पानी की बौछार तो कर रही है, लेकिन उससे विवान को ज्यादा देर तक आराम नहीं मिल सकता। उसे पूरी तरह से ठीक कैसे किया जा सकता है?
इसका जवाब तो तुम्हें काललोक में ही मिलेगा बालवीर।
ठीक है शौर्य, अब तो मैं इसका हल ढूंढ कर ही लौटूंगा।
तो ये है परमास्त्र।
बहरानी, नन्ही उंगली की कसम, एक, एक बात कहूं, मुझे ना उस बहमार की चाल पर बिल्कुल वो नहीं है भरोसा। उसका तो वही हाल है, छोटा मुंह और बड़ी बात।
भैमार की चाल कामयाब हो ना हो जब्दाली, लेकिन timnasa का ये वार खाली नहीं जाएगा। आज पृथ्वी पर जैसे ही सूर्य ग्रहण लगेगा, मैं वीर लोक के चिथड़े उड़ा दूंगी।
बालवीर, <laughs> यकीन नहीं हो रहा ना? मुझे भी नहीं हो रहा है कि भैराजा इतने छुपे रुस्तम निकलेंगे, लेकिन एक ही चाल में शय और मात देने वाले हैं तुमको।
क्या करने वाले हो तुम विवान के साथ?
सूरज डूबने दो, पता चल जाएगा।
भाई मार, सीधा सीधा बता दे वरना।
हाँ, हाँ, हाँ देखो, मैं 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 बहुत डर गया। देखो मैं थर थर कांप रहा हूं तुम्हारी धमकी से। लेकिन अब जो मैं तुम्हें बताने वाला हूं वो कोई धमकी नहीं है।
लेकिन फिर भी तुम थर थर कांपोगे। बताइए ना भैराजा, क्या आप भी। <laughs>
सूरज में कितनी गर्मी है जानते हो बालवीर? मैंने सूरज का एक अंश विवान के शरीर में डाल दिया है और शाम को जैसे ही सूरज ढलेगा विवान का शरीर फटेगा और भाप बन के उड़ जाएगा।
और सिर्फ यही नहीं, पृथ्वी भी भाप बनकर उड़ जाएगी। बाप रे बाप, बाप रे बाप, बाप रे बाप। अरे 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 अरे, क्या हो गया बालवीर? खौफ के मारे चिल्लाने का मन हो रहा है? हा?
विवान को कुछ नहीं होने दूंगा।
ए, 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 ए,
विवान को तो तुम नहीं बचा पाओगे बालवीर।
उंगली नीचे।
हाँ, लेकिन तुम अपनी पृथ्वी को जरूर बचा सकते हो अगर तुम विवान को खुद अपने हाथों से मारो, सूरज ढलने से पहले।
क्या सोच रहे हो बालवीर? जो भी सोचना है जल्दी सोच लो, सूरज डूबने वाला है। और सूरज डूबने के बाद भैरानी के परम अस्त्र से वीर लोक भी बढ़ जाएगा। तुम्हें वो भी तो होने से रोकना है ना।
कैसा किया राजा?
ये कैसे धर्म संकट में डाल दिया इन्होंने मुझे। एक तरफ वीर लोक है और दूसरी तरफ विवान और पृथ्वी। इन सबको एक साथ इतने कम समय में कैसे बचाऊंगा मैं?
टाइम लगेगा, लेकिन मम्मी ने तो पांच बजे तक घर पहुंचने को कहा है। अगर सूर्य ग्रहण से पहले वापस नहीं लौटूंगा तो मम्मी का गुस्सा झेलना पड़ेगा।
क्या हुआ? कड़ी चुनौती आई तो पीठ दिखाकर भाग रहे हो।
अरे भागेगा नहीं तो क्या करेगा बेचारा? आपने ऐसे भंवर में डाल दिया उसे कि मति भ्रष्ट हो गई इसकी, लट्टू की तरह चक्रम हो गया इसका दिमाग।
तुम सिर्फ नाम के बालवीर हो या थोड़ी बहुत वीरता भी है तुम्हारे अंदर? बोलो, किसे बचाओगे, विवान को या अपनी पृथ्वी को, या ऐसे ही पीठ दिखाकर भाग जाओगे?
पेट दिखाकर भागने वालों में से नहीं हूं मैं। मैंने फैसला कर लिया है, अगर पृथ्वी को बचाने के लिए मुझे विवान को मारना पड़े तो मैं तैयार हूं।
शाबाश बालवीर, शाबाश! वाह राजा, राजा भैमार की जय हो, राजा भैमार की जय हो। राजा, थोड़ी देर पहले आप जीत रहे थे, लेकिन अब आप जीत गए हैं, समझ लीजिए।
ये सही कह रहा है, तुमने मुझे हर तरफ से मजबूर कर दिया है, लेकिन विवान को मारने में एक समस्या है।
कैसी समस्या?
मैं बालवीर हूं, मेरी शक्तियां केवल बुराई का नाश कर सकती है। वीर लोक का कोई भी हथियार विवान को नहीं मार सकता, इसलिए तुम्हें मुझे काल लोक का हथियार देना होगा।
राजा मान जाइए ना,
मिल जाएगा हथियार।
लेकिन वो हथियार इतना ताकतवर होना चाहिए जिसे मैं काल कुंभ ग्रह से चलाऊं तो वो पृथ्वी तक पहुंच जाए।
काल कुंभ गृह वो तो बहुत दूर है, वहां से तुम क्यों हमला करोगे?
क्योंकि अगर मैं पृथ्वी पर जाऊंगा तो परियों को मुझ पर संदेह हो सकता है और शौर्य मेरी ऊर्जा से पता लगा सकते हैं कि मैं क्या करने वाला हूं। और वैसे भी विवान को मारने के बाद मेरी शक्तियां छीन ली जाएगी, मुझे वीरलोक से निकाल दिया जाएगा। तब कम से कम कालकुंभ ग्रह में रहकर मैं पश्चाताप तो कर पाऊंगा।
राजा क्या सोच रहे हो? कर लीजिए कर लीजिए, मान लीजिए, मान जाइए।
भयमार वार तो होगा, पर विवान पर नहीं, काल लोक पर।